ये जो सेंटर पिन है, ये सेंटर पिन circuit board में कहाँ से कनेक्टेड है? नमस्कार दोस्तों, मैं चल में आपका एक बार फिर से स्वागत है और एक नई वीडियो के साथ। तो फिर बिना इंट्रो में टाइम वेस्ट के वीडियो में आगे बढ़ते हैं, then let's start. So friends, ये एक HP लैपटॉप की एडाप्टर है और HP लैपटॉप में किसी किसी मॉडल की एडाप्टर में थ्री आउटपुट पॉइंट होती है। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर ये जो एडाप्टर की आउटपुट पॉइंट है, इस आउटपुट पॉइंट में थ्री connector है। सो फ्रेंड्स, इस connector की सेंटर में आप एक पिन देख रहे हो। ये पिन जो है, इस पिन के साथ जिस वायर कनेक्टेड है वो वायर एडाप्टर की circuit board से कहाँ से कनेक्टेड रहता है, आज के वीडियो में हम वही देखेंगे। लेकिन गाइस, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जिनको नहीं पता उनके लिए मैं बताना चाहता हूँ, ये जो connector है इसकी जो आउटसाइड बॉडी है ये है ग्राउंड, और इसकी जो इनसाइड बॉडी है वो है पॉजिटिव पॉइंट, और connector की सेंटर में जो पिन है वो सेंसर की तरह काम करता है, क्योंकि इस सेंटर पिन से लैपटॉप में जब वोल्टेज जाती है तब ये लैपटॉप डिसाइड करती है कि ये एडाप्टर चार्जिंग के लिए सही है या फिर नहीं। तो चलिए आप एडाप्टर को ओपन करते हैं और देखते हैं ये जो सेंटर पिन है इसके साथ जो वायर कनेक्टेड है वो वायर एडाप्टर की circuit board में कहाँ से कनेक्ट रहता है। और इसे ओपन करने के लिए हमें इस जगह पे ग्लू रिमूवर देना होगा और ये दोनों साइड से देना होगा। और यहाँ पे मैं वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर दूंगा ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। सो फाइनली हमने इसे पूरी तरह से खोल दिया है और यहाँ पर आप थ्री वायर्स देख रहे हो, वाइट, ब्लू एंड ब्लैक। और इन तीनों में से वाइट वाला जो है वो है पॉजिटिव वोल्टेज के लिए, और ब्लू वाला जो है वो है सेंटर पिन के लिए, और ब्लैक वाला जो है वो है ग्राउंड। तो चलिए आप इस circuit board को पलटते हैं और देखते हैं ये जो ब्लू वाला वायर है ये कहाँ से कनेक्टेड है। और ये आ गए हम एडाप्टर की बैक साइड में, और यहाँ पर आप थोड़ा ध्यान से देखिएगा, यह है वाइट वाला वायर जो कि पॉजिटिव कनेक्शन है, और जो यहाँ पर है ये है पॉजिटिव पॉइंट। आप यहाँ से आप देख सकते हो ये जो सिंगल ट्रैक है ये ट्रैक गया है एक रेजिस्टेंस पे जो कि ये है, और फिर इस रेजिस्टेंस को होके यहाँ से वो ट्रैक इधर पे आती है और आके फिर से इस रेजिस्टेंस की बीच में से होके इस साइड पे आती है और आके इस पॉइंट के साथ जुड़ जाती है। और यही वो पॉइंट है जो कि connector की सेंटर वाली पिन के साथ कनेक्टेड है। यहाँ पर आप और भी क्लोज लुक देख सकते हो, वो ट्रैक यहाँ तक आती है, उसके बाद इस रेजिस्टेंस को होके इधर से आके इस रेजिस्टेंस की बीच में से होके इधर आके इस बीच वाले पॉइंट में जुड़ जाती है।
अब चलिए मल्टीमीटर के थ्रू देखते हैं वो पॉजिटिव वोल्टेज उस रेजिस्टेंस के थ्रू ब्लॉक होके कितनी वोल्टेज आती है इस बीच वाले पॉइंट पे। सो, ये है मेन पॉजिटिव वोल्टेज जो कि यहाँ पर 20 वोल्ट दिखा रहा है मेरे मल्टीमीटर में। और फिर ये ट्रैक जाती है इस रेजिस्टेंस पे, यहाँ पे भी 20 वोल्ट दिखा रहा है। आप चलिए रेजिस्टेंस की इस पार देखते हैं। सो रेजिस्टेंस की इस पार मेरे मल्टीमीटर में वोल्टेज शो कर रही है 14.3 और यह है बीच वाला पॉइंट और यहाँ पर भी सेम वही वोल्टेज शो कर रही है मेरे मल्टीमीटर में 14.3 वोल्ट। सो गाइस ये वीडियो मैं सिर्फ इसलिए बनाया था ताकि मैं आपको दिखा सकूँ ये जो सेंटर वाला पिन है, ये सेंटर वाला पिन जिस वायर के साथ कनेक्ट रहता है वो एडाप्टर की circuit board में कहाँ से आके कहाँ पे कनेक्ट रहता है, सिर्फ ये दिखाने के लिए। Okay guys, thanks for watching my video. If you like my video then please share it and subscribe my channel. Thank you.